Friends a very good morning to all of you so आज हम फरवरी 2023 की क्रोनोलॉजी का लास्ट पार्ट करने वाले हैं, जो कि है मिसलेनियस करंट जीके या अद्यतन सामान्य ज्ञान जिसको कहते हैं। इसमें सभी चीज़ें आपको पढ़ने को मिलेगी, जैसे इंपॉर्टेंट नियुक्तियाँ कौन कौन सी हुई कौन कौन सी मिलिट्री एक्सरसाइजेज हुई, कुछ कोई मीटिंग हुई है, कोई एग्रीमेंट हुआ है, वो सारी चीज़ें बुक्स है, कौन से इंपॉर्टेंट डेज़ है, वो सभी आपको यहाँ पढ़ने को मिलेंगे। जो लोग बैंकिंग की तैयारी करते हैं एसएससी की तैयारी करते हैं तो उनसे मेरा आग्रह है कि आप ये लास्ट वाला जो पोर्शन है, इसको ज़रूर से पढ़ें, ये आपके एग्ज़ाम में ज़्यादा काम का है। सारी चीज़ें आपको पढ़नी है स्टेट न्यूज़ को छोड़ के, लेकिन ये वाला पोर्शन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें से जो एकदम ट्रेडिशनल जो क्वेश्चन होते हैं वो यहीं से बन करके आते हैं। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं अद्यतन सामान्य ज्ञान, जो कि आज लास्ट पोर्शन है इसका। सबसे पहले हम देखेंगे इसके अंदर नियुक्तियों को, यानी कि अपॉइंटमेंट्स को। तो सबसे पहले जो राष्ट्रीय नियुक्ति है वो है हमारे उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की, जिसको हम कहते हैं <clears throat> सिक्योरिटी एडवाइज़र। आपने अजीत डोभाल जी का नाम सुना है, जो कि हमारे राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं। <clears throat> जो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार होते हैं, उन्हीं के साथ कोऑर्डिनेट करने के लिए उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की नियुक्ति की जाती है। तो कई सारे उपराष्ट्रीय सलाहकार नियुक्त नियुक्त हैं ऑलरेडी अपॉइंटेड हैं। उन्हीं में से एक है पंकज कुमार सिंह, क्योंकि ये राजस्थान के हैं, इसलिए हमको इनके बारे में पढ़ना है। तो ये राजस्थान कैडर के हैं और आईपीएस अधिकारी रहे हैं और सीमा सुरक्षा बल जो बीएसएफ है, उससे ये सेवानिवृत्त हुए हैं और इनको हाल ही में जो है उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है। बस इतनी ही बात आपको ध्यान रखनी है। और यहाँ पर देखिए, क्योंकि कई सारे यहाँ पर देखिए कि राष्ट्रीय सलाहकार कौन है, अजीत डोभाल जी हैं, और जबकि अन्य उपराष्ट्रीय सलाहकार हैं, सुरक्षा सलाहकार हैं आईपीएस अधिकारी दत्तात्रेय पणसलीकर और रॉ के पूर्व हैं प्रमुख रहे हैं राजेंद्र खन्ना, और इसके अलावा भी काफ़ी सारे हैं जो इनके नाम आपको याद नहीं रखने हैं। सिर्फ आप ये ध्यान रखिएगा कि इस बार राजस्थान से, राजस्थान कैडर के आईपीएस अधिकारी हैं पंकज कुमार सिंह, उनको जो है उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है। फिर देखिए बीसीसीआई की जो चयन समिति है या सिलेक्शन कमेटी है जो कि खिलाड़ियों का चयन करती है, तो आपको पता है कि पिछली बार जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था उसमें भारत का प्रदर्शन अच्छा नहीं था, तो उसको सस्पेंड कर दिया था। नई जो है चयन समिति बनाई गई है। पिछली बार भी उसके अध्यक्ष जो हैं चेतन शर्मा थे और इस बार भी इनका पुनः चयन इसके अंदर किया गया है। तो बस अपने को यही ध्यान रखना है यहाँ पे कि चेतन शर्मा जो है उनको दोबारा से इस चयन समिति का अध्यक्ष बनाया गया है। फिर चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे, नेक्स्ट नियुक्ति पे, नेक्स्ट अपॉइंटमेंट पे, जो कि है सीवीसी को लेकर के, जिसको कि हम बोलते हैं मुख्य सतर्कता आयुक्त। तो मुख्य सतर्कता आयुक्त एक तरीके से गवर्नमेंट के लिए काम करने वाली एक बॉडी है कि जो भी ब्यूरोक्रेट्स वगैरह होते हैं, नौकरशाह होते हैं, उनके बारे में जो भी जांचें होती है वो सब सीवीसी के द्वारा की जाती है। तो सीवीसी इस बार जो है कार्यवाहक के रूप में मुख्य सतर्कता आयुक्त जो है वो प्रवीण प्रवीण कुमार श्रीवास्तव को बनाया गया है। उन्होंने इस पद पर सुरेश एन पटेल का स्थान लिया है, जो कि सेवानिवृत्त हुए हैं, लेकिन ये अभी कार्यवाहक ही हैं, ये ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा इसके अंदर देखिए कि क्या क्या फैक्चुअल चीज़ें हैं जो आपको कॉन्स्टिट्यूशनल कहेंगे, फैक्चुअल नहीं कॉन्स्टिट्यूशनल बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए कि सीवीसी की जो अध्यक्षता होती है वो अध्यक्षता क्या कहें, सतर्कता आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वो सीवीसी होते हैं, चीफ इलेक्शन विजिलेंस कमिश्नर होते हैं, जो कि अभी प्रवीण कुमार श्रीवास्तव है, लेकिन ये कार्यवाहक हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। और इनके अलावा इसमें दो और सतर्कता आयुक्त जो है वो अपॉइंट किए जाते हैं। तो अभी कौन है सतर्कता आयुक्त? तो देखिए जो आईबी है, इंटेलिजेंस ब्यूरो के पूर्व प्रमुख अरविंद कुमार जो है इसमें दूसरे सतर्कता आयुक्त हैं। सीबीसी और सतर्कता आयुक्त का कार्यकाल जो है वो चार साल का होता है और पद ग्रहण करने से पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त करने तक होता है, या तो चार साल या फिर पैंसठ वर्ष। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आप आर एस प्रीलिम्स के लिए ध्यान रखिएगा कि ये ऐसे क्वेश्चंस पहले भी पूछे जा चुके हैं और ये I think 2013 में या 16 के अंदर प्रीलिम्स का क्वेश्चन भी था कि सतर्कता आयुक्त जो है उसका कार्यकाल कितना होता है, तो चार वर्ष या पैंसठ वर्ष जो भी पहले हो वो इसका कार्यकाल होता है। अब चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे, जो कि हमने, अगर आप याद हो आपको तो फर्स्ट वीडियो जब हमने पढ़ा था तभी हमने इसके बारे में पढ़ा था कि डॉक्टर विनय प्रकाश सिंह जो है उनको ए पी पी यू यानी कि एशियन पैसिफिक जो पोस्टल यूनियन है उसका महासचिव बनाया गया है। और पहली बार है कि किसी भारतीय को जो है महासचिव के पद पर यहाँ पर जो है नियुक्त किया गया है। अब बढ़िया ये जाएँगे बैंकॉक, वहाँ पर जो है इसका क्योंकि मुख्यालय है तो थाईलैंड बैंकॉक के अंदर जो है इनको रहना है आराम से। और डॉक्टर विनय प्रकाश सिंह है, ध्यान रखिएगा इनके बारे में बारे में। और ये पहली बार है जब कोई भारतीय डाक भारतीय डाक क्षेत्र में एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन का नेतृत्व संभाल रहा है। तो अब देखिए एशियाई प्रशांत डाक संघ जो है इसका कार्य क्या होगा कि जो बत्तीस सदस्यीय देशों का एक अंतर सरकारी संगठन है, जो भी यहाँ पर टेक्निकल चीज़ें होती हैं या जो भी उनको रिफॉर्म करने होते हैं वो यहीं से संचालित होते हैं। बस इतना इसके बारे में, संगठन के बारे में ध्यान रखना है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो <clears throat> बैंकॉक थाईलैंड में है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर चलिए अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियों पे चलते हैं। तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियों में पहली नियुक्ति है राष्ट्र प्रधानमंत्री के तौर पर। तो न्यूजीलैंड में नए प्रधानमंत्री बने हैं और ये इकतालीसवें प्रधानमंत्री हैं वहाँ के, उनका नाम है क्रिस हिपकिंस। और इन्होंने जो कोविड नाइन्टीन जो आया था उसमें इनकी रणनीति की काफ़ी ज़्यादा सराहना हुई और इन्होंने इनकी भूमिका पर काफ़ी ज़्यादा बात की गई। तो ये अभी प्रधानमंत्री बने हैं और इन्होंने जेसिका अर्डन जो है उनका स्थान लिया है। तो जेसिका लेबर पार्टी से थी तो उनका स्थान इन्होंने लिया है। नाम ध्यान रखिएगा क्रिस हिपकिंस कहाँ के अभी प्रधानमंत्री बनाए गए हैं, तो न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में इनको अभी नियुक्त किया गया है। अब चलते हैं चेक गणराज्य में। तो चेक गणराज्य में भी नए राष्ट्रपति की नियुक्ति हुई है, इनका नाम है पेट्र पावेल। और ये उत्तरी अटलांटिक जो नाटो है आपका, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन, उसकी सैन्य समिति के पूर्व अध्यक्ष भी रहे हैं। तो इनका नाम क्या है ध्यान रखिएगा, पेट्री पावेल इनका नाम है और चेक गणराज्य के नए राष्ट्रपति के रूप में इनको बनाया गया है। बस इतना ही ध्यान रखिएगा, बाकी तो सारी चीज़ें इतनी याद भी नहीं रहती, इतना ही ध्यान रखना है। तो न्यूजीलैंड और चेक गणराज्य के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के बारे में हमने पढ़ लिया है। अन्य कुछ नियुक्तियाँ देखते हैं, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट होगा तो हम चेक करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले नियुक्ति देखिए विक्रम देव दत्त की, जो कि महानिदेशक बनाए गए हैं डीजीसीए के। डीजीसीए है नागरिक उड्डयन महानिदेशालय। तो ये जो है नागर विमानन जो आपके एविएशन सेक्टर होता है उसका एक रेगुलेटरी बॉडी है जो मुख्यतः सुरक्षा संबंधी मामलों को देखता है। तो डीजीसीए के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो DGCA के अभी जो महानिदेशक हैं वो कौन बनाए गए हैं? विक्रम देव दत्त को इनको बनाया गया है। फिर देखिए कि जो निक वॉकर हैं इनको सीईओ बनाया गया है वेदांता की जो Cairn oil and gas company है उसका। और केर्न ऑयल एंड गैस जो कंपनी है भारत में सबसे बड़ा निजी कच्चे तेल का उत्पादक है। तो निजी क्षेत्र में कच्चे तेल का उत्पादक है सबसे बड़ा केर्न एनर्जी वेदांता ग्रुप का, तो ये ध्यान रखना है। फिर देखिए प्रवीण शर्मा जो है इनको आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन में जो है यहाँ पर निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण नेशनल हेल्थ अथॉरिटी जो है उसके भारत की प्रमुख सार्वजनिक स्वास्थ्य बीमा आश्वासन योजना आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना को लागू करने के लिए जिम्मेदार शीर्ष निकाय है। ये योजना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इसके बारे में आप थोड़ा सा जो है और गूगल कर लीजिएगा। फिर देखिए नेक्स्ट है ए शांति कुमार, इनको भी तेलंगाना की मुख्य सचिव बनाया गया, चीफ सेक्रेटरी, और ये तेलंगाना की पहली महिला मुख्य सचिव है, तो ये आपको ध्यान रखना है इनके बारे में। और अगर बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय नियुक्ति में क्लेयर लोम्बार्डली हैं जो कि मुख्य एक अर्थशास्त्री हैं और इनको ओईसीडी में जो है अभी नियुक्ति दी गई है। ओईसीडी आप जानते हैं आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन, और इसकी कई रिपोर्ट्स भी आती हैं। अगर आपको कोई रिपोर्ट याद हो ओईसीडी की तो आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अब चलते हैं कुछ पद ग्रहण करने वाले प्रमुख राजनेताओं के बारे में देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय सारी नियुक्तियां हैं। तो देखिए यहाँ पर ब्राज़ील के राष्ट्रपति के पद पर अभी जो है ल्यूज़ इनासियो लूला दी सिल्वा इनको नियुक्त किया गया है। प्रधानमंत्री अगर देखें गैबॉन के तो एलन क्वाल्ड बिली बाइब नज़े हैं। वो थी एन यूहान जो है इनको राष्ट्रपति वियतनाम का बनाया गया है। और बोर्जाना क्रिस्टो जो हैं इनको बोस्निया एंड हर्जेगोविना के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। क्रिस हॉपकिंस जो है उनको न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री के बारे में के रूप में नियुक्त किया गया है, जिनके बारे में अभी हमने पढ़ा था। तो इतने सारे तो नाम मुझे लगता है आपको नहीं याद रहेंगे, लेकिन हाँ कुछ एक नाम ध्यान रखिएगा क्योंकि करंट के नाम पे कभी-कभी ऐसे क्वेश्चंस भी प्रीलिम्स में देखने को मिले हैं। पिछली बार के अगर पेपर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि नियुक्तियों को लेकर के क्वेश्चन काफ़ी पूछे गए हैं और अटपटे से नाम देते हैं वो ऐसे ही, तो आपको थोड़ा यहाँ ध्यान रखना चाहिए। फिर चल लेते हैं निधन पे, ऑबिचुरीज पे, देखते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट इसमें नाम ध्यान रखने हैं। तो ऑबिचुरीज में कुछ जो इंपॉर्टेंट है उसमें सबसे पहली है बालकृष्ण दोषी को लेकर के। तो बालकृष्ण दोषी कौन है? तो ये आर्किटेक्ट रहे हैं भारत के और इनको जो है आर्किटेक्चर का जो नोबेल पुरस्कार माना जाता है, प्लिट्जर अवार्ड जो है, प्रिट्जर जो अवार्ड है उसके उसके विजेता रहे हैं। उसके अलावा इनको रॉयल गोल्ड मेडल भी मिला हुआ है और भारत सरकार की तरफ से पद्म भूषण पुरस्कार इनको मिला हुआ है। Officer of the order of arts and letters जो फ्रांस का अवार्ड है वो भी इनको मिला है, मिला हुआ है। तो आर्किटेक्चर के क्षेत्र में इन्होंने काफ़ी कार्य किया है और ये महाराष्ट्र से इनका संबंध रहा है। और इसके अलावा देखिए यहाँ पे कि इन्होंने क्या क्या बिल्डिंग्स जो है वो डिज़ाइन किए कौन कौन सी बिल्डिंग्स को डिज़ाइन किया। तो अगर हम देखें तो इन्होंने बेंगलुरु और उदयपुर में जो आई है वो इन्होंने डिज़ाइन किया है। निफ्ट के बारे में अगर आपने पढ़ा हो तो वो दिल्ली का जो निफ्ट है वो इन्होंने डिज़ाइन किया था। और उसके अलावा भी इंडोलॉजी संस्थान, प्रेमाबाई हॉल, निजी निवास, कमला हाउस, ये सब जो है इन्होंने डिज़ाइन किया। तो काफ़ी एक तो बड़ा पुरस्कार इनको दिया है, जो नोबल पुरस्कार माना जाता है आर्किटेक्चर के क्षेत्र का। तो वो आप ध्यान रख, ध्यान रखना है, इसलिए इनका नाम भी आप ध्यान रखिएगा। भारत के ये जो है आर्किटेक्ट हैं जिनका नाम है बालकृष्ण दोषी। फिर चलते हैं नेक्स्ट अवार्ड पे जो सॉरी नेक्स्ट ओबिचुरीज पे। तो ये प्रख्यात असमिया कवि रहे हैं नील कम नील मणि फूकन और इनका भी हाल ही में निधन हुआ है। ये असम से संबंधित, संबंध इनका रहा है और जो साहित्य अकादमी है उसमें ये सदस्य के रूप में भी थे। इनको पद्मश्री ज्ञानपीठ पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है वो दिया गया है। और इसके अलावा देखिए साहित्य अकादमी ने 2022 में नील नीलमणि फूकन को अपना सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान मेहतर सदस्यता जो है वो प्रदान की थी। तो ये काफ़ी एक दिग्गज जो है कवि यहाँ पर रहे हैं और इन्होंने द्वितीय विश्व युद्ध के बाद स्वयं को असम में स्थापित किया था। और ये इनकी कुछ कविताएँ हैं जिनका नाम आपको इतना नहीं याद रहे तो भी ठीक है। कविता फूली ठाका सूर्यमुखी कायंत, ये क्योंकि असमिया भाषा में है तो थोड़ा सा वर्डिंग चेंज है। और इसके अलावा जो है इनके बारे में और कोई इंपॉर्टेंट बात नहीं है, बस इतनी बातें हैं जो आपको को ध्यान रखनी है। फिर देखिए चर्चित व्यक्तियों पर आइए। चर्चित व्यक्तियों में मैथिली ठाकुर, इनके बारे में आपने देखा होगा यूट्यूब के ऊपर ये काफ़ी अच्छे भजन वगैरह गाती हैं। तो ये बिहार से ही हैं और बिहार का जो चुनाव आयोग है, इलेक्शन कमीशन है, उन्होंने बिहार स्टेट में बिहार में स्टेट आइकन के रूप में इनको नियुक्त किया है। अब ये और जो इनके भाई हैं वो सबसे पहले जो चुनाव चुनाव को लेकर के लोगों में, मतदाताओं के अंदर जो वोटर्स हैं उनके अंदर जागरूकता को पैदा करेंगे, जागरूकता फैलाएंगे, जागरूकता अभियान चलाएंगे। और उसके अलावा जो है ये वहाँ पर जो है मधुबनी का ब्रांड एम्बेसडर के रूप में इनको बनाया गया है, अपॉइंट किया गया है। तो ये ध्यान रखिएगा। 2019 में मैथिली और उनके दो भाइयों को चुनाव आयोग द्वारा मधुबनी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था और अभी इनको जो है वो राज्य निर्वाचन आयोग का जो है वो ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। अब चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो समेत सम्मेद शिखरजी पर्वत क्षेत्र को लेकर के है। इसके ऊपर अभी काफ़ी बहस चली थी। ये जो पर्वत क्षेत्र है ये झारखंड के अंदर है और झारखंड का जो गिरिडीह जिला है वहाँ पर पारसनाथ की पहाड़ी में ये स्थित है। इसके पास का जो क्षेत्र है वो एक तो पारसनाथ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर ये बना हुआ है और उसके अलावा यहाँ पर कई सारे एस ई जेड यानी कि जो संवेदनशील बोलते हैं ना अपन, स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स जो है वो बनाए गए हैं। और उसके अलावा पर्यावरण संरक्षण कानून के तहत भी यहाँ पर जो है इसको अधिसूचित किया गया है। तो ये जो क्षेत्र है समेत जी शिखर जी झारखंड, ये पारसनाथ की पहाड़ी के अंदर है और झारखंड के अंदर है।
और यहाँ पर जो है पर्यटन के लिए भारत सरकार क्योंकि प्रयास कर रही थी कि इसको अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन स्थल घोषित किया जाए, लेकिन जैन समाज के विरोध के पश्चात इसको यहाँ से इस पर जो ये डिसीजन था इसको इस पर तत्काल रोक लगा दी गई है। तो ये थोड़ा ध्यान रखिएगा आप कि सम्मेद शिखरजी पर्वत क्षेत्र कहाँ पर है, झारखंड के अंदर है और ये जो है एक इको सेंसिटिव जोन के अंदर भी आता है और इसको अभी हाल ही में पर्यटन स्थल घोषित करने की घोषणा की गई थी। अब चलेंगे नेक्स्ट इस पे। तो ये है हमारे दिवस, सप्ताह, वर्ष कौन सा क्या इंपॉर्टेंट है, देख लेते हैं अगर कुछ इंपॉर्टेंट हमको मिलता है तो। तो यहाँ पर देखिए विश्व ब्रेल दिवस जो है वो चार जनवरी को मनाया जाता है। विश्व पारिवारिक जो फैमिली डे जो होता है वो एक जनवरी को मनाया जाता है, जिसमें परिवार एक साथ एक उज्जवल भविष्य के लिए लचीलापन निर्माण, ये इसकी थीम थी। और प्रवासी भारतीय दिवस ये इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए, नौ जनवरी को ही आता है। वर्ष 1915 में 9 जनवरी को महात्मा गांधी जो है वो साउथ अफ्रीका से वापस इंडिया आए थे। तो इसीलिए 2013 2003 से सॉरी प्रत्येक प्रतिवर्ष जो है 9 तारीख को इस प्रवासी भारतीय दिवस को मनाया जाता है। हिंदी दिवस आपको पता है 10 जनवरी को मनाते हैं इसको। और इस बार जो है विश्व हिंदी दिवस इसको मनाया गया। इसकी जो थीम थी ये थी हिंदी को जनमत की भाषा बनाना बगैर उनकी मातृभाषा के महत्व को भूले, महत्ता को भूले। फिर देखिए लाल बहादुर शास्त्री की पुण्यतिथि 11 जनवरी और राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस, ह्यूमन ट्रैफिकिंग अवेयरनेस जो डे है वो भी 11 जनवरी को ही मनाया जाता है। फिर देखिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डे जो हमें पता है, युवा दिवस, यूथ डे या फिर जिसको हम कहते हैं स्वामी विवेकानंद की जो जयंती है उसको हम जो है यूथ डे मनाते हैं और राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। इस बार की थीम थी विकसित युवा विकसित भारत। खेतड़ी के महाराजा अजीत सिंह जो है उन्होंने विवेकानंद जी को अपने इस नाम से जो है नरेंद्र दत्त उनका नाम था और उनको ये विवेकानंद नाम जो है वो अजीत सिंह जी के द्वारा दिया गया। फिर देखिए नेक्स्ट जो है हमारा भारतीय सेना दिवस 15 जनवरी को मनाया जाता है। इस बार पिचहत्तरवां सेना दिवस मनाया गया है। इक्यावनवा मेघालय, मणिपुर और त्रिपुरा का स्थापना दिवस 1972 में इन तीनों को जो है अलग अलग राज्य के तहत जो है वो बनाया गया था। तो 1971 का जो अधिनियम था उसके तहत इनको 1972 में क्रिएट किया गया। महिला सॉरी मेघालय, मणिपुर और त्रिपुरा एमएमटी। फिर देखिए पराक्रम दिवस, ये आपको पता होना चाहिए तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस मनाया जाता है और ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 126वीं जयंती थी इस बार। और इससे पहले जो है केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय ने नेताजी का जन्मदिन तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का निर्णय जनवरी 2021 के अंदर लिया था और ये इसकी अधिसूचना भी बाद में दे दी गई थी। तो 2021 से ही हम पराक्रम दिवस मना रहे हैं 23 जनवरी को, ये ध्यान रखना है। राष्ट्रीय बालिका दिवस कब आता है? तो 24 जनवरी को आता है। और अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब आता है? तो ये 24 जनवरी को ही आता है। और लोगों में निवेश शिक्षा को प्राथमिकता देना, ये इस बार का थीम था शिक्षा दिवस का। फिर चलिए यहाँ पर राष्ट्रीय मतदाता दिवस, तो वोटर्स डे डे कब आता है? 25 जनवरी को आता है राष्ट्रीय वोटर्स डे। और इसका जो थीम था वो था वोटिंग बेमिसाल है, मैं अवश्य वोट देता हूँ। फिर देखिए हमारा जो रिपब्लिक डे है 26 जनवरी को आता है, सेवेंटी फोर्थवा हमने इस बार मनाया था और हमारी थीम थी इस बार की जन भागीदारी।
फिर देखिए कि इसके अंदर लास्ट जो है, यहाँ पर आइए, जो महात्मा गांधी है उनका शहीद दिवस तीस जनवरी को हम मनाते हैं। राष्ट्रीय जो कुष्ठ रोग निवारण दिवस है उसको भी तीस जनवरी को ही मनाया जाता है, ठीक है। विश्व उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग दिवस ये भी तीस जनवरी को ही मनाया जाता है। तो ये हो गए हमारे कुछ इम्पोर्टेंट जो है डेज़। अब देखिए कुछ संस्थानों के स्थापना दिवस है, लेकिन ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे एग्जाम्स में, इसके, इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन अब तक तो आया है नहीं, तो इसलिए हम इसको जो है यहाँ पर स्किप करते हैं। और फिर देखिए यहाँ पर नेक्स्ट है जो, अब देखिए नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट एक वीक यहाँ पर दिया हुआ है वो है स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक। इसको 10 से 16 जनवरी 2023 को मनाया गया। आपको अगर याद हो तो स्टार्टअप इंडिया की जो स्टार्ट जो शुरुआत की गई थी वो 2016 के अंदर की गई थी, और इसी 10 तारीख को 2016 के अंदर जो प्रधानमंत्री है उन्होंने घोषणा की थी स्टार्टअप इंडिया और स्टैंडअप इंडिया की। तो इसीलिए इस दिवस को एक मेमोरेबल बनाने के लिए, क्योंकि देश में नवाचार को पहली बार इतने बड़े स्तर पर जो है लाया गया, इतना बड़े स्तर पर प्रचार किया गया, जैसे स्वच्छ भारत अभियान का प्रचार किया गया वैसे ही स्टार्टअप इंडिया का प्रचार किया गया था। तो इसीलिए इस दिवस को स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक पहली बार मनाया जा रहा है 10 से 16 जनवरी को। और DPIIT जो है यानी उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग जो है वो इस, उसके द्वारा इसको जो है वो मनाया गया। तो ये ध्यान रखना है अपने को। फिर चर्चित पुस्तक है, हम कुछ देख लेते हैं। अगर आप बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं और एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ आपके लिए काम का है। और आरएस में तो अगर कोई किताब के बारे में पूछेगा तो वो किसी को भी नहीं आएगा, बाय लक है कि अगर आपको वो चीज़ याद आ जाए। फिर देखिए यहाँ पर है Revolutionary is the other story of how India won its freedom. तो ये केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा, अमित शाह ने 11 जनवरी 2023 को इस पुस्तक का विमोचन किया था और संजीव सान्याल के द्वारा इसको लिखा गया है। फिर देखिए chief ministers diary number one, ये चीफ मिनिस्टर्स जो है हेमंत बिस्वा शर्मा के द्वारा लिखी गई है। भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश और राज्यसभा के सदस्य रंजन गोगोई ने असम के सीएम हेमंत बिस्वा शर्मा की डायरी चीफ मिनिस्टर का जो है वो विमोचन किया है। अब ये कौन इतना याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, एग्जाम में नहीं पूछेगा आपसे। यहाँ पर देखिए इरफान खान के ऊपर एक मूवी बनाई गई, सॉरी इरफान खान के ऊपर एक बुक लिखी गई है अ लाइफ इन मूवीज़, ये शुभ्रा गुप्ता ने लिखी है। और इसके अलावा तो कोई इम्पोर्टेंट इसमें लग नहीं रहा है। यहाँ लास्ट वाली देख लेते हैं, India's knowledge supremacy the new dawn, ये लिखी है डॉक्टर अश्विन फर्नांडिस ने। और Dharmic nation freeing Bharat remaking India जो है इसके ऊपर इन्होंने ये लिखा है। तो यहाँ ये बुक्स का है, तो आप इसको एक बार खुद से भी पढ़ लीजिएगा। इतने इंपॉर्टेंट तो कुछ है नहीं, एक वो इरफान खान वाली आप देख सकते हैं। जैसे एक अभी बुक आई थी, बुक का नाम आप बताएंगे। और ये जो हमारे एस जयशंकर हैं, एक्सटर्नल मिनिस्टर जो हैं, फॉरेन अफेयर मिनिस्टर जो हैं, उन्होंने लिखी है, वो काफ़ी चर्चा में रही थी, तो उनके उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। फिर चलते हैं नेक्स्ट, देखते हैं सम्मेलन, बैठक और कॉन्फ्रेंसेस के अंदर कौन-कौन सी कॉन्फ्रेंसेस अभी इंपॉर्टेंट आयोजित की गई है।
सो फ्रेंड्स, इसके अंदर सबसे पहला है 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस, नेशनल साइंस कांग्रेस जो है इसका आयोजन किया गया नागपुर के अंदर। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एक जो है कॉन्फ्रेंस होती है जिसके के अंदर जितने भी वैज्ञानिक होते हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं। ये जो आपका ये विज्ञान कांग्रेस है इसका आयोजन 1914 से किया जा रहा है, 1914 से किया जा रहा है और अभी 108वीं इसकी जो है वो कॉन्फ्रेंस थी। और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया तो नागपुर के अंदर किया गया। नागपुर का है महाराष्ट्र में, वहाँ पर इसका आयोजन किया गया है। अब देखिए कि जो इसमें क्या क्या टेक अवेज हैं जो हमको देखने हैं। सबसे पहली चीज़ तो इसका थीम क्या था, प्रधानमंत्री जी ने इसको जो है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जो है इसका उद्घाटन किया है। इसकी, इसका थीम था महिला सशक्तिकरण के साथ सतत विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी, यानी कि जो हमारा साइंस एंड टेक्नोलॉजी है वो वुमेन एम्पावरमेंट में कैसे और सतत विकास यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट में कैसे योगदान दे सकता है, उसका जो है यहाँ पर उसकी थीम लेकर के ये लोग जो है वो चले थे। अब इसका जो नेतृत्व है क्योंकि महिलाओं के ऊपर है तो अभी देखिए महिला ने ही इनका नेतृत्व किया है इस कॉन्फ्रेंस का। इसकी जो अध्यक्ष थी वो डॉक्टर विजय लक्ष्मी सक्सेना रही हैं। और ये पांचवी बार है जब किसी महिला ने जो है इस पूरी साइंस कांग्रेस को जो है लीड किया है। इससे पहले भी कई सारी महिलाएँ जिनका नाम यहाँ पर दे रखा है, इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको नहीं याद रखना है, बस ये ध्यान रखिएगा इस बार जो किसने लीड किया है डॉक्टर विजय लक्ष्मी सक्सेना ने लीड किया है। तो हमने क्या क्या पढ़ा, 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस, इसका आयोजन नागपुर विश्वविद्यालय नागपुर महाराष्ट्र के अंदर किया गया है। इसका थीम था महिला सशक्तिकरण में और सतत विकास के अंदर विज्ञान और प्रौद्योगिकी का योगदान। उसके अलावा इसका जो नेतृत्व है वो डॉक्टर विजय लक्ष्मी सक्सेना के द्वारा किया गया है। ये पांचवी बार है जो किसी महिला ने इसका लीड किया है और 1914 में पहली बार जो है राष्ट्रीय जो विज्ञान कांग्रेस है उसका आयोजन किया गया था। अब चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट आयोजन है हमारा प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन। आपको पता है प्रवासी भारतीय दिवस जो है वो 9 जनवरी को मनाया जाता है, अभी हमने पढ़ा था, क्योंकि महात्मा गांधी जो है वो जो अपने प्रवास हैं यानी कि जो साउथ अफ्रीका है उससे वापस इंडिया लौटे थे 1915, 9 जनवरी 1915 को, तो उसी उपलक्ष्य में जो है इसको मनाया जाता है। तो इस बार का सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन था और इसका आयोजन कहाँ किया गया, इंपॉर्टेंट ये बात है, इंदौर में किया गया है। ठीक है, कहाँ किया गया है, इंदौर में किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। इसका जो विषय है वो था प्रवासी अमृतकाल में भारत की प्रगति में विश्वसनीय भागीदार। ठीक है, तो ये भारत की, आप जानते ही हैं कि एक सॉफ्ट पावर के रूप में जो प्रवासी भारतीय होते हैं, डायस्पोरा जिसको बोलते हैं, इंडियन डायस्पोरा, एक सॉफ्ट पावर के रूप में काम करते हैं भारत के लिए, भारतीय संस्कृति को जो है वो दूसरे देशों में फैलाते हैं। उसके अलावा जो दूसरे देशों के अंदर जो वहाँ के राष्ट्र की प्रगति है उसमें योगदान देते हैं, जो रेमिटांसेज है वो भी भारत को यहाँ पर भेजते हैं। तो सभी चीज़ों में इनका योगदान काफ़ी जो है वो बड़ा है। फिर देखिए 8 जनवरी 2023 को पहले खंड में युवा प्रवासी दिवस कार्यक्रम मनाया गया। दूसरे खंड में प्रधानमंत्री ने 9 जनवरी को जो प्रवासी भारतीय दिवस है इसका उद्घाटन किया। और इसमें जो है मुख्य अतिथि कौन थे ये याद रखिएगा, तो गुयाना के राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली ये जो है मुख्य अतिथि थे और सूरीनाम गणराज्य के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी विशेष सम्मानित अतिथि के रूप में यहाँ पर शामिल थे। तो दोनों के नाम आपको यहाँ पर ध्यान रखने हैं।
आ, फिर तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं। 9 जनवरी को सुरक्षित और कानूनी प्रवासन के लिए समर्पित एक डाक टिकट सुरक्षित जाएँ प्रशिक्षित जाएँ ये भी जारी किया गया। उसके अलावा तो कोई इसमें इंपॉर्टेंट इतनी बात है नहीं। चलते हैं नेक्स्ट पे। तो नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट सम्मेलन है, उनको देख लेते हैं। तो अभी आपको पता है कि आपने न्यूज़पेपर में पढ़ा होगा फ्रंट न्यूज़ थी काफ़ी बड़ी सारी, कि जो पीठासीन अधिकारी है, भारतीय पीठासीन अधिकारी जो है ऑल इंडिया जो हमारे यहाँ इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं तो उनका जो अभी सम्मेलन था, वो जयपुर राजस्थान में किया गया। नौ से ग्यारह जनवरी तक इसका आयोजन किया गया। इसका उद्घाटन हमारे उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के जो सभापति हैं जगदीप धनखड़ जी, उन्होंने, उनके द्वारा इसको संबोधन दिया गया। इसमें महत्वपूर्ण बिंदु ये थे कि अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारियों का सम्मेलन भारत में विधानसभाओं का शीर्ष एक निकाय है, जिसने 2021 में अपने 100 वर्ष पूरे किए हैं। इसका पहला सम्मेलन 1921 में शिमला में आयोजित किया गया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि राजस्थान में आयोजित हुआ है तो आपके लिए राजस्थान के जो एग्जाम्स है उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल पे प्ले करेगा। तो किसने उद्घाटन किया, कहाँ पर हुआ और क्या क्या इसमें टेकअवेज लेकर के आए हैं, उन सभी चीज़ों को आपको याद रखना है। अब देखिए कि अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारियों का यह सम्मेलन राजस्थान में चौथी बार आयोजित किया गया है। पहली बार नहीं है, चौथी बार है, स्टेटमेंट में देकर के क्वेश्चन पूछ लेगा। इससे पहले राजस्थान में इस प्रकार से सम्मेलन थे। देखिए 57, 78 और 2011 लेटेस्ट 2011 में भी जो ये पीठासीन अधिकारियों का सम्मेलन है वो हमारे राजस्थान में आयोजित किया गया था। फिर देखिए कि पुलिस महानिदेशक और जो महानिरीक्षक हैं उनका अखिल भारतीय सम्मेलन का आयोजन किया गया नई दिल्ली के अंदर और प्रधानमंत्री भी इसमें सम्मिलित थे। और इसमें तो कुछ इतनी इंपॉर्टेंट विशेष बात निकल के नहीं है तो इसको हम छोड़ देते हैं। फिर देखिए मुख्य सचिव जो चीफ सेक्रेटरीज होते हैं, उनका सम्मेलन भी कहाँ पर आयोजित किया गया? नई दिल्ली में ही आयोजित किया गया है और प्रधानमंत्री जी के द्वारा ही इसको भी संबोधित किया गया था। और मुख्य सचिवों का इस तरह का ये पहला सम्मेलन है पहला सम्मेलन जो है वो धर्मशाला में आयोजित किया गया था, जो कि कहाँ पर है? हिमाचल में। तो पहली बार धर्मशाला में आयोजित हुआ और इस बार जो है नई दिल्ली के अंदर इसका आयोजित किया गया है। अब देखिए जल संरक्षण यानी वाटर कंजर्वेशन को लेकर के जो जितने भी स्टेट्स के जो मंत्री हैं वो एक पहली बार एक अखिल भारतीय सम्मेलन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और इसका आयोजन भोपाल, मध्य प्रदेश में किया जा रहा है। इनका जो विज़न है वो है वाटर विज़न एट 2047 यानी दो तक जो है हमारा जल को लेकर के क्या रवैया रहने वाला है, जल संरक्षण को लेकर के, उस पर यहाँ पर चर्चा की जाएगी। फिर देखिए नेक्स्ट है ग्यारहवा जैव ऊर्जा शिखर सम्मेलन, इसका आयोजन नई दिल्ली में किया गया। इसका थीम था ऊर्जा पारेषण एवं सतत विकास सॉरी सतत भविष्य के लिए समाधान। और इसमें जो है ऊर्जा के, ऊर्जा क्षेत्र के जितने भी विकल्प हैं उनको ध्यान में रखने की जो है वो ज़रूरत पर बात की गई है। फिर देखिए जांच एजेंसीज जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज होती हैं उनके जो इतने भी प्रमुख हैं, जो चीफ्स हैं, उनका एक तीसरा राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया जयपुर राजस्थान के अंदर और इसको जो है आयोजन किया था पुलिस अनुसंधान और विकास ब्यूरो के द्वारा। अब मुझे पता है कि आपको बहुत बोरिंग लग रहा होगा, लेकिन अब कुछ कर नहीं सकते, एक बार मैं पढ़ दूंगी, उसके बाद में इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको यहाँ पर जो है वो एक बार रिवाइज़ कर लेनी है। तो ये सहकार लाभार्थी हटाइए इसको। फिर देखिए चौदहवां जो है विश्व मसाला कांग्रेस जो है इसका आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसका आयोजन जो है मुंबई में किया जाएगा और इसका आयोजन करता होगा मसाला बोर्ड। इसका थीम रहेगा विजन 2030, S P I C एस यानी sustainability, productivity, innovation, collaboration, excellence and safety. और भारत को विश्व का मसाला कटोरा जो है वो कहा जाता है। तो ये ध्यान रख सकते हैं अपन कि फोर्टीनथ जो वर्ल्ड मसाला यानी कि स्पाइसेस कांग्रेस है वो कहाँ पर की जाएगी, तो ये मुंबई में इसका आयोजन किया जाएगा। फिर देखिए यूथ ट्वेंटी समूह की पहली बैठक, तो ये जो है गुवाहाटी आसाम में की जाएगी। और पहली बार जो है भारत पहली बार यूथ ट्वेंटी वाई ट्वेंटी जिसको कहा गया है वाई ट्वेंटी, इसके शिखर सम्मेलन की मेज़बानी जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के अवसर पर कर रहा है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो अगस्त 2023 में अंतिम यूथ 20 शिखर सम्मेलन के लिए भारत भर में पाँच यूथ ट्वेंटी विषयों पर आयोजित होने वाली विभिन्न बैठकों में से ये पहली बैठक है। तो ये भी थोड़ी सी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर हो जाती है। अब कुछ मेलों के बारे में देखते हैं, कौन से मेले हैं, कहाँ क्या आयोजित हो रहा है। तो देखिए राष्ट्रीय युवा महोत्सव, इसको 12 से 16 जनवरी को हुबली धारवाड़ में मनाया गया और इसमें खेल मंत्रालय जो है उसने पार्टिसिपेट किया है कर्नाटक सरकार के साथ में। तो ये राष्ट्रीय युवा महोत्सव है, कहाँ पर मनाया गया? कर्नाटक में। और इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने हुबली में इसका उद्घाटन भी किया है स्वामी विवेकानंद की जयंती पर। और थीम तो थीम जो था इसका वो था विकसित युवा विकसित भारत। फिर चलते हैं ऑरेंज फेस्टिवल पे। तो ऑरेंज फेस्टिवल जो है नागालैंड में तीसरा वार्षिक ऑरेंज फेस्टिवल 2023 में कोहिमा जिले के रुसोमा गांव के अंदर मनाया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर। दो दिवसीय ये आयोजन होता है। और फिर देखिए अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव, इसको कहाँ मनाया गया? तो जयपुर में नहीं मनाया गया है, अहमदाबाद गुजरात में मनाया गया है। ठीक है, और इसमें भी थीम दे रखा है इन्होंने कि एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य पर आधारित था ये महोत्सव। पतंगबाजों ने 125 पतंगबाजों ने यहाँ पर भाग लिया है। फिर चलते हैं कुछ ऑपरेशंस, अभियान और अभ्यास को लेकर के। तो अब देखिए सबसे पहला है हमारा भारत और जापान का वायुसेना का अभ्यास है जिसका नाम है वीर गार्जियन। तो वीर गार्जियन 2023 भारत और जापान के बीच में वायुसेना का अभ्यास है यहाँ पे। आ, वैसे तो देखिए बहुत सारे अभ्यास है, करीबन पाँच छः अभ्यास हम इसमें पढ़ेंगे। नाम ध्यान रखिएगा कि किसके बीच में ये अभ्यास किया गया है, किन दो देशों के बीच में ये अभ्यास किए गए हैं, क्योंकि एग्जाम में इसी तरीके से क्वेश्चन पूछते हैं। जैसे पूछ लेगा कि वीर गार्जियन जो अभ्यास है ये भारत ने अभी हाल ही में किस देश की सेना के साथ, वायुसेना के साथ में संपन्न किया है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ देखिए कि ये जो वायुसेना का अभ्यास है ये भारत और जापान की जो वायुसेना है उनके मध्य किया गया और जापान के जो हयाकोरी एयरबेस है वहाँ पर इसको संपन्न किया गया है। तो ये हो गया फर्स्ट वाला। सेकंड, अच्छा यहाँ पर ये क्या रिपीट हो गया था, यहाँ देखिए यहाँ पर ये हो गया आपका पहला। दूसरा देखिए, दूसरा अभ्यास है आपके यहाँ पर मारेक्स 2023, ये एक समुद्री अभ्यास है और भारत सॉरी अमेरिका और श्रीलंका जो है, इंपॉर्टेंट बात यह है कि अमेरिका और श्रीलंका के बीच में ये अभ्यास है। और इसमें और भी कई जो देश हैं उन्होंने भाग लिया है, जैसे कि मालदीव्स ने भाग लिया है और जापान ने भी भाग लिया है इसके अंदर।
तो इन दो देशों के भी तो इंपॉर्टेंट रूप से आपको नाम ध्यान रखने हैं, लेकिन और कंट्रीज़ ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया है। अब अगर हम यहाँ पर देखें तो इस अभ्यास का पूरा नाम है cooperation afloat readiness and training, ठीक है। तो इसको पूरा नाम है कैरेट मरीन एक्सरसाइज, ठीक है। तो मारिक्स 2023 जो है इसमें श्रीलंका श्रीलंका की वायुसेना, यूएस नेवी, जापान का समुद्री सुरक्षा बल, मालदीव का राष्ट्रीय रक्षा बल, इन सभी ने पार्टिसिपेट किया है। लेकिन बेसिकली यूएस और श्रीलंका के बीच में ये एक्सरसाइज है। चाइना का जो बढ़ता प्रभाव है इंडियन ओशन के ऊपर, तो उसको लेकर के ये एक्सरसाइज संपन्न की गई है। फिर देखिए भारतीय वायुसेना का एक अभ्यास है जिसका नाम है प्रलय, इसका नाम है, और चाइना के साथ में जो गतिरोध चल रहा है उसके बीच एलएसी के पास में इसको जो है वो संपन्न किया गया है। फिर देखिए बीएसएफ का भारत पाकिस्तान का जो सीमा है, हमारा इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर है, वहाँ पर आप्स अलर्ट अभ्यास जो है वो किया गया है। तो आप्स अलर्ट अभ्यास जो है वो गणतंत्र दिवस समारोह के मद्देनज़र भारत पाकिस्तान की जो सुरक्षा है और जो दलदली क्षेत्र है हमारा, गुजरात का जो रन ऑफ कच्छ है, राजस्थान का जो बाड़मेर का क्षेत्र है, तो वहाँ पर आप्स अलर्ट अभ्यास किया गया बीएसएफ के द्वारा, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। फिर देखिए तीनों सेनाओं का जल, थल और नभ का संयुक्त अभ्यास है जिसका नाम है एमफेक्स 2023। तो ये भारतीय नौसेना, भारतीय वायुसेना और भारतीय जो हमारी आर्मी है उसके द्वारा एमफेक्स 2023 का जो है अभ्यास किया गया। और ये सबसे बड़ा द्विवार्षिक त्रिसेवा उभयचर अभ्यास था। उभयचर यानी कि जल और थल नभ तीनों का जो होता है उसको उभयचर बोलते हैं, तो उसका ये सबसे बड़ा अभ्यास था। और इस अभ्यास में भारतीय नौसेना के बड़े प्लेटफॉर्म वाले डाक और लैंडिंग शिप्स वगैरह जो है इन सभी को वहाँ पर दिखाया गया। भारतीय नौसेना का सबसे बड़ा एक युद्धाभ्यास है जिसका नाम है ट्रोपेक्स 23। तो ट्रोपेक्स 23 जो है वो नौसेना का एक अभ्यास है, सबसे बड़ा अभ्यास है, द्विवार्षिक है, यानी कि दो साल में एक बार जो है इसका आयोजन किया जाता है। फिर देखिए भारत और फ्रांस की नौसेनाओं का एक अभ्यास है जिसका नाम है, सैन्य अभ्यास है जिसका नाम है वरुण। तो ये भारत और फ्रांस की नौसेनाओं के बीच में किया गया। और ये जो है इसमें काफ़ी सारी, जैसे अब ये जिन चीज़ों का ये अभ्यास करते हैं वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि ये सबके अंदर दे रखी है, कितना हम याद रखेंगे। तो ये ध्यान रखिएगा कि किसके बीच में ये अभ्यास है, तो फ्रांस के साथ में ये अभ्यास है, भारत और फ्रांस का अभ्यास है, नौसेना का अभ्यास है वरुण, जिसका नाम है अभ्यास वरुण। फिर ये थोड़ी रिपीट हो गई है यहाँ पर खबर, तो इसको आप यहाँ पे कट कर दीजिए। वापस से वायु गार्जियन, वीर गार्जियन अभ्यास के बारे में आ गया है। फिर देखिए भारत और मिस्र यानी इजिप्ट की सेनाओं का एक संयुक्त अभ्यास है, दोनों की आर्मीज का एक अभ्यास है जिसका नाम है साइक्लोन फर्स्ट। तो साइक्लोन फर्स्ट जो ये अभ्यास है किसके बीच में है? भारत और मिस्र की जो सेनाएं हैं उनके बीच में इस अभ्यास का आयोजन जैसलमेर के अंदर किया गया, राजस्थान के जैसलमेर में इसका आयोजन किया गया है। और ये अब तक का पहला संयुक्त अभ्यास है जो कि इजिप्ट के साथ में आपने सुना भी नहीं होगा, तो इजिप्ट के साथ में हमारा पहला जो है ये संयुक्त अभ्यास रहा है। अब चलते हैं नेक्स्ट हमारे न्यूज़ आर्टिकल्स पे, और ये आई थिंक लास्ट पेज होना चाहिए इसका। हाँ, ये लास्ट पेज है जिसको हम हाँ, थोड़ा और कुर्सी की पेटी बांध कर रखें और जल्दी से हम इसको कंप्लीट कर लेते हैं। पर्यावरण से संबंधित देखिए क्या बातें हैं, एनवायरनमेंट इकोलॉजी से संबंधित क्या क्या खबरें हैं वो देखते हैं।
अब नेक्स्ट देखिए पर्यावरण और पारिस्थितिकी यानी एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी में एक एक प्लांट है जिसका नाम है नील कुरंजी प्लांट। ये वेस्टर्न घाट्स में मिलता है और इसको भी जो भारत सरकार है उसका जो पर्यावरण मंत्रालय है उसने अभी इसको जो केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय है उसके द्वारा वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन एक्ट 1972 की जो शेड्यूल थ्री है उसके अंदर इसको प्रोटेक्टेड किया है। तो प्रोटेक्टेड करने का क्या मतलब है? तो देखिए प्रोटेक्टेड का मतलब ये है कि अगर अब इसको कोई भी नष्ट करता है, उखाड़ता है तो इसको तीन साल की कैद और पच्चीस हज़ार का जुर्माना उस व्यक्ति पर लगाया जा सकता है। तो ये नील कुरंजी जो पौधा है ये पश्चिमी घाट में मिलता है और क्योंकि बारह साल में एक बार जो है ये खिलता है तो इसीलिए जो है काफ़ी इसका महत्व है। तो इसको पौधे का नाम ध्यान रखिएगा। यूपीएससी में इस तरह के क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं, पूछ लेते हैं कौन से शेड्यूल के अंदर कौन सा प्लांट है या शेड्यूल थ्री का क्या मतलब होता है, तो इस प्रकार के क्वेश्चन वहाँ बहुत ज़्यादा पूछते हैं। फिर देखिए वायु गुणवत्ता निगरानी प्रणाली जो है, निगरानी प्रणाली के लिए प्रौद्योगिकी का शुभारंभ किया गया है और इसमें क्या है तो जो हमारी एयर क्वालिटी जो होती है, एयर क्वालिटी मॉनिटरिंग सिस्टम जो होता है उसके लिए artificial intelligence A Q M S V one point O ये एक अलग से सिस्टम है, इसका इन्होंने जो है डेवलपमेंट किया है और जो इसका डेवलपमेंट है वो सीडेक के द्वारा किया गया है। सीडेक यानी centre for development and advance computing और कोलकाता ने मिलकर के किया है। इनके सहयोग से पर्यावरण प्रदूषणों की निगरानी के लिए एक बाह्य वायु गुणवत्ता निगरानी स्टेशन जो है वो विकसित किया जाएगा और इसमें जो एनवायरनमेंट पॉल्यूटेंट्स होता है जैसे P M one point zero, two point five, ten, S O two, N O two, C O two, O two, इन सब का जो एम्बिएंट टेम्परेचर, रिलेटिव ह्यूमिडिटी आदि जो चीज़ें हैं वो इसके अंदर मेजर की जाएगी। फिर देखते हैं राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन। तो प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में मंत्रिमंडल ने जो है 19,477 करोड़ की लागत वाले जो नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन है इसको भी मंजूरी दी है। इसका उद्देश्य होगा कि भारत को हरित हाइड्रोजन के उपयोग, उत्पादन और निर्यात के लिए वैश्विक यानी कि ग्लोबल जो सेंटर है वो बनाना। इसका नोडल मंत्रालय कौन होगा? बहुत ऑब्वियस है, नवीन एवं नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय यानी कि न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी जो मिनिस्ट्री है वही होगा। और देखिए कि वर्ष 2030 तक देश में लगभग 125 गीगावाट की नवीनीकरण ऊर्जा विकसित करने की जो है वो क्षमता है। मेरे पास देखिए ये क्योंकि आ, मैंने इसमें टिक नहीं लगाया, कुछ लोगों ने बोला है कि आप इसमें अंडरलाइन मत किया कीजिए तो हमें पढ़ने में दिक्कत होती है। बाकी जब भी आप कोई मैगजीन लेके बैठे हैं तो जो इंपॉर्टेंट जो चीज़ें होती है उसको एक राउंड में बना लीजिए ताकि आपको याद रहे कि बस यही पढ़ना है। इसके अंदर सारी चीज़ें पढ़ने की नहीं होती है, सब चीज़ों को अंडरलाइन भी मत कीजिए, जो इंपॉर्टेंट बात हो उसको अंडरलाइन कीजिए ताकि आपको पता रहे नेक्स्ट जो रिविज़न हो कि उसमें क्या क्या चीज़ें पढ़नी है। फिर देखिए विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में पहला इंट्रो इंट्रोनेजल वैक्सीन जो है उसको लॉन्च किया गया है। तो इंट्रोनेजल मतलब कि जो नाक से दी जाने वाली वैक्सीन है को, कोरोना के लिए उसको लॉन्च किया गया है। तो 26 जनवरी के दिन यानी कि जो हमारा गणतंत्र दिवस है उसके अवसर पर जो हमारे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री है मनसुख मंडाविया, उन्होंने इस वैक्सीन को लॉन्च किया है। और तो विश्व की यह पहली इंट्राजेल वैक्सीन होगी और इसको डीबीटी यानी कि जैव प्रौद्योगिकी विभाग और इसका जो उपक्रम है जो बी है और भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड है, इन सबने मिलकर के विश्व की पहली इंट्रानेजल वैक्सीन जो है वो तैयार की है और जिसे नियामक जिसे दवा नियामक ने इस्तेमाल करने की जो है मंजूरी भी दे दी है। तो ये इंपॉर्टेंट बात थी, ये आपको ध्यान रखनी है। भारत बायोटेक ने नाक के ज़रिए दी जाने वाली इस नेजल वैक्सीन का नाम जो है वो क्या रखा है? I N G O V A C C और इसका पहला नाम था B B V one five four. दोनों ही नाम आप याद रखिएगा, पटवारी का एक एग्ज़ाम था आई थिंक मैंने उसको देखा था पेपर, और उसमें इस तरीके की एक वैक्सीन दे रखी थी जो शायद आ, किसके द्वारा I think D R D O या किसके द्वारा डी आर डी ओ तो क्यों विकसित करेगा। एक वैक्सीन थी जो उसमें नाम दिया हुआ था और पूछा था कि किसके द्वारा विकसित की गई है, तो विकसित करने वाली संस्था का नाम भी ध्यान रखिए और वैक्सीन कौन सी है तो वो भी आपको ध्यान रखना चाहिए। तो यहाँ आप अंडरलाइन कर सकते हैं। फिर देखिए राष्ट्रपति भवन में मुगल गार्डन का नाम जो है वो अमृत उद्यान रख दिया गया है। तो पिचहत्तर वर्ष का जो उपलक्ष्य में अभी गणतंत्र दिवस का जो सेवेंटी फिफ्थ मनाया गया है, तो उसमें आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया गया। तो इसलिए उन्होंने जो मुगल गार्डन राष्ट्रपति भवन में हुआ करता था उसका नाम बदल करके अभी जो है वो अमृत उद्यान रखा है। तो ये भी एक न्यूज़ है। फिर देखिए कुछ क्वेश्चन एंड आंसर्स हैं, उनको देख लेते हैं ताकि हमारा रिविज़न हो जाए, हमने अब तक जो जो चीज़ें पढ़ी है उसका। तो देखिए भारत के सेवेंटी फोर्थ जो गणतंत्र दिवस समारोह है उसमें असत्य कथन बताइए। तो इसमें असत्य कथन ये है कि राजस्थान की इस बार कोई भी झांकी नहीं निकाली गई थी और यहाँ पर लिखा है कि राज्य की झांकी में राजस्थान की झांकी प्रथम रही, तो ये इसका गलत कथन है। नोवाक जोकोविच ऑस्ट्रेलियन ओपन का पुरुष एकल खिताब जीतने के साथ ही वह अब तक कितने ग्रैंड स्लैम्स जीत चुके हैं? तो ये क्वेश्चन हमने पढ़ लिया था, तो अब तक उन्होंने जो है बाईस ग्रैंड स्लैम जीत लिए हैं। राफेल नडाल जो है उनकी बराबरी वो कर चुके हैं। ग्यारहवां जैव ऊर्जा शिखर सम्मेलन जो है इसको कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इसका आयोजन तो देखिए नई दिल्ली के अंदर किया जाएगा। गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर घोषित पद्म पुरस्कारों का कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? तो देखिए कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है इसके अंदर, तो एस एम कृष्णा और ललित कला ये वाला जो है इसमें सम्मिलित नहीं है। हालाँकि इस प्रकार के क्वेश्चन नहीं आते हैं एग्जाम में, क्योंकि वो वो भी जानते हैं कि सारी पूरी लिस्ट किसी भी स्टूडेंट से याद करना पॉसिबल नहीं होती है। फिर देखिए राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का आयोजन जो है वो अभी कहाँ पर किया गया है, तो ये हमने जो है पढ़ा था इसके बारे में, तो गुजरात में इसका आयोजन किया गया है। भारत और मिस्र के द्वारा कौन सा अभ्यास राजस्थान के जैसलमेर में आयोजित किया गया, ये हमने पढ़ा था, साइक्लोन फर्स्ट का आयोजन किया गया है। नासा के द्वारा खोजे गए किस नए ग्रह की घोषणा जो है अभी हाल ही में की गई, तो इसका आंसर है C T O I seven hundred E, ये हमने पढ़ चुके थे। दक्षिण अफ्रीका में जो है अभी 14 से 29 जनवरी को आईसीसी अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट जो है ये अवार्ड किसको दिया गया, तो इसका आंसर है आपका ग्रेस स्वीक्रेंस, इनको दिया गया है। फिर देखिए ओडिशा के अंदर आयोजित एफआईएच पुरुष हॉकी कप का खिताब किस टीम ने जीता है, तो जर्मनी ने जीता था और बेल्जियम को हरा करके जीता है, ये भी हमने पढ़ लिया था इसमें।
फिर चलते हैं टेंथ नंबर क्वेश्चन पे। स्कॉर्पियन श्रेणी की किस पांचवी पनडुब्बी को भारतीय नौसेना में अभी हाल ही में शामिल किया गया है? तो शामिल किया गया है, उसका नाम है आईएनएस वगीर। फिर देखिए हाल ही में नियुक्तियों में असुमिलित देखिए तो असुमिलित में पंकज कुमार वाला तो ठीक है, अनिल कुमार गुलाटी जो हैं उनको क्या बनाया गया है, अध्यक्ष और सीईओ रेलवे बोर्ड का, ये भी ठीक है। भरत भास्कर वाला यहाँ गलत है क्योंकि हमने ये पढ़ा था इनके बारे में, महासचिव एशियन प्रशांत डाक संघ वाला जो है, तो विनय प्रकाश सिंह जो है उनको ये बनाया गया था, तो यहाँ पर ये चीज़ गलत हो जाती है, भरत भास्कर वाला गलत है। फिर देखिए न्यू अलियंस अमेरिका में आयोजित 2022 की मिस यूनिवर्स का जो खिताब है वो अभी हाल ही में किसने जीता है? तो ये तो हमने पढ़ा था, आर बोनी गैब्रियल ने जीता है, ये हमने फर्स्ट वीडियो में ही देख लिया था। भारत और फ्रांस के बीच किस द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास का भी पश्चिमी भारत के पश्चिमी समुद्र तट में आयोजन किया गया? तो फ्रांस के बीच में तो आप जानते ही हैं कि गरुड़ अभ्यास है। फिर देखिए कि कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा कृषि महोत्सव प्रदर्शनी का जो प्रशिक्षण है उसका आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो इसका आयोजन जो है आपके कोटा राजस्थान के अंदर किया जाएगा। फिर देखिए विश्व के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन में के कुमार पोस्ट में सक्रिय रूप से तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी जो है वो कौन है? तो ये भी हम पढ़ चुके हैं, शिवा चौहान उनका नाम था, हाँ शिवा चौहान, कैप्टन शिवा चौहान। फिर देखिए जी ट्वेंटी अभियान के तहत स्टार्टअप ट्वेंटी एक्स का आयोजन किया गया है, कहाँ पर इसका आयोजन किया गया है ये हमें पता होना चाहिए। तो इसका आयोजन जो है हमारे हैदराबाद में किया गया है। राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी की थीम क्या थी? तो इस बार की जो थीम थी वो हमारी थी विकसित युवा विकसित भारत, ये भी हमने अभी पढ़ा है। तो सारी मैगजीन हमारी आज कंप्लीट हो चुकी है, आप इसका बहुत अच्छी तरीके से रिवीजन कीजिएगा। और मैं चाहती हूँ कि इसका समरी वीडियो बनाऊँ, लेकिन अभी थोड़ा टाइम कंस्टेंट है मेरे पास में, तो अगर पॉसिबल होगा तो हम एग्जाम से पहले सभी का एक वीडियो समरी बनाएंगे ताकि जल्दी से एक घंटे में सारी मैगजीन को हम रिवाइज़ कर पाएँ। सो आज के लिए इतना ही, अब मिलेंगे नेक्स्ट मैगजीन के साथ में। Thank you very much for listening.